मुकेश स्टार्ट सर्जू के फर्स्ट वर्ड आ गया है assortment assortment क्या होता है assortment होता है एक collection ठीक है a collection of different types of same things कोई भी आप same things से कोई collect करते हो कोई collection मनाते हो उसके कहते है assortment जैसे आपके पास टॉफी आपने चॉकलिट टॉफी जो है वो इखटे कर ली सो वो एक assortment हो गया assortment of chocolate toffees attraction attraction होता है कि आप किसी की quality है किसी चीज में interested हो ठीक है आप attract हो रहे हैं उसकी तरफ chants chants होता है religious songs जैसे कोई भी चीज गुन गुनाना बार बार दोराना ठीक है यह सरी चीज होती है chants next word is compartment compartment क्या होता है compartment होता है separate section ठीक है एक अलग अलग आपने compartment बना दी है किसी कमरे में इक आपने अलग अलग compartment बना दी जहांपे आपका समान रखा जा सके ठीक है section बना दी है जहांपे अलग अलग चीज़े बन सकते हैं जैसे almira है अब almira के अंदर compartments बनाता है चोटे चोटे से जहांपे कहीं पर आप कुछ समान रखते हैं कहीं पर कुछ और समान रखते हैं then cradled cradled होता है किसी को बहुत प्यार से अराम से समभाल कर उठाना ठीक है जैसे एक baby होता है तो baby को आप बहुत अराम से cradled करते हैं into your arms so अपने हातों में लेना कंदों पर रखना इस तरीके से cradled हो गया enclosures enclosures होते हैं जालिय लगा देना fence लगा देना ठीक है area को surround कर देना escorting escorting होता है going with somebody to show him or her the way so escorting होता है रास्ता दिखाना किसी की help करना किसी को भाल लेकर जाना so आप उसे escort कर रहे है escorting fascinated fascinated का मतलब होता है कि आप उससे बहुत ज़्यादा attracted है एकदम से उसमें आपको उस्सुकता आ गई है flipped flipped होता है कि एकदम से पलट जाना या फिर खुल जाना ठीक है frustrated frustrated हो गया कि आप बहुत ज़्यादा परिशान है और annoyed है first होता है एक unnecessary excitement या फिर activity gazing gazing होगे गूरना बहुत देर तक देखना पौड पौड हो गया पौड जो होते हैं वो होते हैं पंजे ठीक है जानवरों के पंजों को पौग आ जाता है और इसी से बन जाता है the dog pot at the back door so dog जो है वो पीछे की तरफ से अपने दरवाजे से अपने पंजे बार बार मार रहा है जैसे persuade persuade होता है किसी चीज का पीछा करना या फिर किसी चीज को हासल करना ठीक है आप किसी चीज को ढून रहे हैं recite recite means दोराना rescue rescue means किसी की जान बचा देना scattering scattering होता है फैल जाना किसी चीज का गर के फैल गए जैसे मौती गर गए और फैल गए so scattered हो गए श्रीकिंग श्रीकिंग होता है बहुत तेज चीक निगल जाती है जैसे एकदम से शौक में या फिर दरद में snap एकदम जटके से ठीक है snap unaware जिसका आपको पता ना हो ठीक है जिसके आपको मालूमात ना हो और के बाद है last word विर विर होता है continuous low sound एक बहुत हलकी हलकी सी आवाज आती है जैसे फैन चल रहो तो वह word sound कहा जाएगा क्योंके बहुत हलकी आवाज आती है